Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, how are you all? I hope you all are doing well. So ये जो वीडियो है IBPS PO mains analysis पे रहेगी। मेरे अटेम्प्ट कितने थे एंड एग्जाम लेवल मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा, ये सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो बहुत लेट है I know, and इसका जो रीज़न है वो है कि मेरी बहुत ट्रेवलिंग थी। मतलब मुझे तीन दिन लगते हैं, एक दिन पहले मैं जाती हूँ, एक दिन रुकती हूँ, फिर नेक्स्ट डे मैं वापस आती हूँ। तो नेक्स्ट डे भी मैं दोपहर तक मतलब वापस आई थी। तो इस सब में वीडियो अपलोड करने का टाइम नहीं मिला। और दूसरा क्या है कि थर्टी को मैंने एनआईसीएल असिस्टेंट का भी एग्ज़ाम दिया था, तो कल शाम को मैंने उसका एनालिसिस शेयर किया है। तो ये वीडियो अभी मैं अपलोड कर रही हूँ। सो, जैसे ही मेरा बायोमेट्रिक हुआ, मैं अपनी सीट पे गई, तो मैंने सबसे पहले जाते ही कीबोर्ड चेक किया कि कीबोर्ड सही से वर्क तो कर रहा है ना, कीबोर्ड की सारी कीज सही हैं। तो जाते ही मैंने क्या देखा, जो यू वाली की है वो टूटी हुई थी और उसमें कुछ ना लगा के, पेपर जैसे कुछ लगा के उसको अटका रखा था। तो मैंने उसी टाइम जो मैम थी उनको बोल दिया कि मेरा कीबोर्ड चेंज करवा दो, उसकी एक की जो है वो ठीक नहीं है, टूटी हुई है। एंड she said कि सर जो हैं वो करवा देंगे और जब सबका बायोमेट्रिक हो जाएगा तो उस टाइम आपका कीबोर्ड चेंज हो जाएगा। तो मैंने भी ये बात सुनते ही मैं अपनी मतलब सीट पे जाके बैठ गई और जब बायोमेट्रिक कंप्लीट हुआ तो मैंने सर को बोला कि आप सर इसको चेंज करवा दो। तो उन्होंने कहा कि हम थोड़ी देर में करवा देंगे। Then बस थोड़ा टाइम था स्टार्ट होने में, मतलब वो हैंड राइटिंग का जो सैंपल हम लिखते हैं ना एडमिट कार्ड में, वो हो गया था। उसके बाद ज़्यादा टाइम नहीं लगा। उन्होंने जस्ट मुझसे अपना सीट नंबर पूछा कि आपका सीट नंबर क्या है, हम चेंज करवा देंगे। और जब एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया तो वो मुझे क्या कहते कि जब आपका डिस्क्रिप्टिव स्टार्ट होगा ना उस टाइम चेंज करवा देंगे। तो इस बात को मैंने ज़्यादा माइंड में नहीं लिया, क्योंकि अगर मैं इस बारे में ही सोचती रहती तो मेरा जो है वो एग्ज़ाम ख़राब हो जाता। और कुछ मेरे बैक बैक माइंड में ये चल रहा था कि एक ही तो की है, मैं मैनेज कर लूँगी अगर चेंज भी ना हुआ तो। तो इसलिए मैंने मतलब एग्ज़ाम पे अच्छे से फोकस किया। एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ, फर्स्ट सेक्शन रीजनिंग का ओपन हुआ, जिसमें जो ए सेक्शन था टू मार्क वाला, उसमें फर्स्ट क्वेश्चन मेरा डीएस वाला था। तो मैंने वहाँ पे कुछ नहीं सोचा, उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो ऐसे ऐसे तीन क्वेश्चन आए जो डाटा सफिशिएंसी के थे, तो वो टू मार्क वाले तीन क्वेश्चन मैंने कर लिए। फिर एक पजल थी, तो उसको मैंने देखा ही नहीं, मैंने उस पर टाइम वेस्ट नहीं किया। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो इनपुट का था, तो इसको मैंने देखा एंड विद इन टू मिनट मुझे इसका लॉजिक भी मिल गया कि इसमें क्या चीज़ें चल रही है। बट इस पे बेस्ड जो क्वेश्चन मैंने देखे ना वो ऐसे डायरेक्ट नहीं थे, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन थे। तो मतलब बिल्कुल ऐसे नहीं कि डायरेक्ट आप कर लो। तो मुझे समझ में आ गया था कि इसको करने के लिए मुझे स्टेप वाइज पूरा प्रॉपर बनाना पड़ेगा, तभी मैं इसको कर पाऊंगी, वरना गलत हो जाएगा। Because क्या था ना, आईबीपीएस क्लर्क जब मेंस हुआ था उसमें इनपुट आउटपुट आया था और वो सेम मतलब इसी टाइप के क्वेश्चन थे उसमें। तो उस उस टाइम ना मेरा सेम यही रीज़न की वजह से टाइम भी ख़राब हो गया और मैं उसको अटेम्प्ट भी नहीं कर पाई ढंग से। तो यही रीज़न था कि मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आया इसको करने का। एंड मैंने लॉजिक को अपनी मतलब रफ शीट में नोट कर लिया और आगे वाला क्वेश्चन मैंने देखा तो डायरेक्शन वाला था, तो वो भी ईजी था। मुझे ये था कि ये मैं कर सकती हूँ, लेकिन उस टाइम मैंने उसको करना सही नहीं समझा, क्योंकि मुझे ये था कि एक बार मैं कुछ मार्क्स जो है वो सिक्योर कर लेती हूँ। तो मैं मन जो वन मार्क वाले थे ना, मैं उनको देखने के लिए चली गई। फिर वन मार्क वाले जो थे उनमें एक पजल मैंने बनाई जो डबल रो वाली थी, जिसमें टेन परसेंट थे, फाइव वन रो में, फाइव सेकेंड रो में, और उनके पास फ्रूट, आइसक्रीम, चॉकलेट वगैरह ये सब चीज़ें थी, तो वो मैंने बनाया, वो पजल मेरी बन गई थी। देन सिलोग्स का एक क्वेश्चन था, एक ही क्वेश्चन था इस पे, वो हो गया। और उसके बाद जो एक क्वेश्चन था जिसमें दो वर्ड दिए हुए थे और ऐसा बोला हुआ था कि दोनों में कुछ कुछ कंडीशन अप्लाई करके लास्ट में एक वर्ड बनाना था और उसमें से मतलब ऐसे पूछा था फोर्थ लेफ्ट कौन सा होगा, इस टाइप से एक क्वेश्चन था, एग्जैक्टली मतलब मुझे नहीं ध्यान, तो वो मैंने किया था। और लास्ट में ना दो क्वेश्चन थे ऑर्डर रैंकिंग के, तो वो मैंने किए थे। फिर क्रिटिकल रीजनिंग के मैंने क्वेश्चन दो तीन पढ़े तो थे, लेकिन मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया क्योंकि मैं इतना फोकस नहीं कर पा रही थी। और फिर मुझे कुछ ये भी था कि अगर मैं अटेम्प्ट कर लूँगी गलत हो गया तो ऐसे ही ठीक नहीं है, तो उसको मैंने नहीं किया। और लास्ट में मैं वो जो टू मार्क वाले क्वेश्चन थे इनपुट के और डायरेक्शन पे, उन पे आई और उनको मैंने कर लिया। एंड ये सब करके मेरे जो टोटल क्वेश्चन हुए हैं, नौ क्वेश्चन तो मैंने किए हैं टू मार्क वाले और नाइन क्वेश्चन मैंने किए हैं वन मार्क वाले, तो टोटल एटीन क्वेश्चन हुए हैं जिनका मार्क्स जो है वो ट्वेंटी सेवन बनेगा। देन नेक्स्ट था जीए, तो ये इजी थी, मतलब थर्टी क्वेश्चन ना ऐसे थे जो मैंने बिल्कुल पढ़े हुए थे, बट प्रॉब्लम ये थी ना कि जो डाटा वाले क्वेश्चन होते हैं उनमें मुझे बहुत कंफ्यूजन हो जाता है। दो से तीन क्वेश्चन स्टेटमेंट वाले थे, वो मेरे पढ़े हुए थे बिल्कुल, लेकिन ऐसा था उनमें मैं श्योर नहीं हो रही थी क्योंकि स्टेटमेंट दी हुई थी तो लग रहा था ये हो सकता है नहीं हो सकता, मतलब डाउटफुल हो रहा था। तो इस तरह से मैंने ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं जिसमें से अराउंड फोर्टीन मार्क्स मैं मतलब एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि फोर्टीन मार्क्स तक मेरे आ जाएंगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ना गलत भी हो गए हैं। क्योंकि यार देखो बेचारा हमारा माइंड है, इतना कितना का रिटेन करे वो, मतलब चीज़ें भूल जाते हैं या फिर क्वेश्चन इस तरह से बनाए जाते हैं कि उनमें कंफ्यूजन हो ही जाता है। तो इस सब को करते हुए मतलब इतना मैंने अटेम्प्ट किया। एंड जो मेरा सोर्स था, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछेंगे आपका सोर्स क्या था, तो मैं अभी बता देती हूँ। मैंने Smartkeeda की मॉक ड्रिल जो है वो यूज़ करी थी एंड इसके क्विजेज लगाए थे मैंने वीकली वाले, कई कईयों के डेली के भी किए हैं, लेकिन ज़्यादा मैंने वीकली वा, वीकली वाले क्विजेज लगाए हैं। एंड रिवीजन के लिए जो स्मार्ट पॉइंट्स होते हैं ना Smartkeeda की मॉक ड्रिल में, वो मैंने किए थे क्योंकि ये काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं। क्योंकि एक चीज़ देखो, लास्ट के टाइम में ना डिटेल नहीं पढ़ सकते, हमें क्या होता है कि जल्दी जल्दी में बस सारा जो जितना हमने पढ़ा है वो हम रिवाइज कर लें। तो स्मार्ट पॉइंट काफ़ी हेल्प करते हैं क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं लगता आपको उनको याद करने में, उनको पढ़ने में, तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं। बाकी आप सब चेक कर लेना कि किस तरह का कंटेंट रहता है, अगर आपको पसंद आए तो आप आगे मतलब इसको फॉलो कर सकते हो। बट इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं सारे, तो उसके अकॉर्डिंग स्मार्ट पॉइंट याद कर लेना और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे उसमें दिए हुए हैं, फालतू के क्वेश्चन ज़्यादा नहीं मिलते इसमें, तो ये काफ़ी हेल्पफुल है। देन आया इंग्लिश, तो इसने मेरा ना बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब कर दिया। तो टू मार्क्स वालों में मैंने दो क्वेश्चन किए और उनको भी मैंने अच्छे से पढ़ के टाइम दे के किया, क्योंकि मुझे ये हो गया था लास्ट ईयर ना मैंने टू मार्क्स वाले अटेम्प्ट कर लिए थे जिसकी वजह से मेरे काफ़ी गलत हो गए थे। तो इस वजह से मैंने सिर्फ दो ही क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और उनमें मुझे लग रहा है कि वो श्योर ही सही हो जाएंगे। देन वन मार्क वालों में पैराजम्बल में एक सेंटेंस दिया हुआ था कि इसको अरेंज करना है, तो वो क्वेश्चन मैंने किया था। एक मैंने आरसी किया था, दो आरसी आए थे जिसमें से एक मुझे बहुत टफ लग रहा था जिसकी लैंग्वेज हार्ड थी और दूसरा जो था वो ईजी था, तो उसको मैंने उसके मैंने क्वेश्चन किए हैं। मिसलेनियस के भी कुछ और क्वेश्चन मैंने किए हैं लेकिन मेरे को याद नहीं है कि मैंने कौन से क्वेश्चन किए हैं।
तो मैंने बहुत टाइम लगा दिया शायद इन क्वेश्चंस को करने में और मैंने सिर्फ ही 18 मार्क्स का अटेम्प्ट किया है, 18 मार्क्स मतलब मैंने अटेम्प्ट किया है। तो मुझे इस बात की ना इतनी टेंशन हो गई उसी टाइम, मेरे मतलब मेंटली मैं इतना इफेक्ट हो गई जब मतलब टाइम ख़त्म हो रहा था ना इंग्लिश का, तो मुझे ये लगा कि मैंने कितना कम अटेम्प्ट किया है, मतलब इतने मार्क्स में मुझे ये लग रहा था कि कहीं मेरी सेक्शनल क्लियर ना हुई तो क्या होगा। तो इस चीज़ की वजह से जब क्वांट का सेक्शन स्टार्ट हुआ तो 5 मिनट तक मतलब मेरे माइंड में ना बैक ऑफ द माइंड मेरे वो, वो इंग्लिश ही चल रही थी। ऐसे हो रहा था कि मैंने क्या कर दिया इंग्लिश में, मतलब ऐसे लग रहा था रीजनिंग अच्छी गई, जीए अच्छी गई, उसके बाद इंग्लिश में जब ये हुआ ना तो मुझे ये हो गया कि उनका अच्छा होने का क्या फ़ायदा जब मैंने इसमें ख़राब कर दिया। तो वो चीज़ चलती रही। फिर मैंने खुद को कंसोल किया, समझाया कि नहीं अभी इस सेक्शन में अच्छा करना है, सेम मिस्टेक्स नहीं करनी। तो फिर थोड़ा मतलब खुद को समझाने के बाद मैंने स्टार्ट किया। मैंने 2 मार्क वाले क्वेश्चन जो थे वो देखने स्टार्ट किए, लेकिन वहाँ पे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैंने 2 केसलेट स्टार्ट की, एक हेट वाली स्टार्ट करी थी, एक और भी मैंने देखी थी, लेकिन फिर वही बात मैं फोकस उतना कर ही नहीं पा रही थी, तो उस वजह से मैंने उनको नहीं किया। देन एक डीएस वाला क्वेश्चन था एज पे, तो वो मैंने डाटा सफिशिएंसी का वो एक क्वेश्चन किया 2 मार्क में। एंड देन फिर मैं वन वा-, वन मार्क वालों में चली गई, क्योंकि मुझे ये था कि हो सकता है वो ईजी हो, और वो सच में बहुत ईजी थे। 10 क्वेश्चन थे 1 मार्क के, जिसमें से मैंने 9 क्वेश्चन अटेम्प्ट किया। सिर्फ एक क्वेश्चन था नंबर सीरीज़ का, वो मेरे में, अ, 9th क्वेश्चन था वो मेरे में, तो वो मैंने नहीं किया। बाकी मतलब मेरे सारे हो गए और वो सारे सही भी हैं, उनमें कोई गलती नहीं है। फिर मैं 2 मार्क वालों में वापस आई, तो 2 मार्क वालों में ना जब मैं मतलब, अ, गई थी लास्ट में, तब मैं देख के गई थी कि ये क्वेश्चन ईजी है तो इसको मैं कर सकती हूँ। जो एक्स वाई जेड वाला वो उस जिसमें 3 सीरीज़ दी हुई थी ना, X Y Z A B variable थे उसमें, तो वो वाला उसकी ना फर्स्ट और थर्ड वो दोनों सीरीज़ मेरी बन गई थी। जो बीच वाली सेकंड सीरीज़ थी ना उसमें मतलब वो मैं बिल्कुल क्लियर, अ, नहीं कर पा रही थी, मतलब उसको पूरा मैं नहीं बना पा रही थी, जबकि फर्स्ट और थर्ड मेरी बन गई थी। तो फर्स्ट और थर्ड के बेस पे ही मैंने 2 क्वेश्चन किए हैं, अ, वो हो गए थे। और जो वाई की पावर वाला क्वेश्चन था ना वो उसमें मैं बिल्कुल श्योर नहीं थी, वाई की एन पावर करके वो क्वेश्चन था ना डिवाइड हो रहा था, तो उसमें बिल्कुल श्योर नहीं थी, इसलिए मैंने वो क्वेश्चन नहीं किया। एंड ओवरऑल जो मेरे मतलब, अ, क्वेश्चन हुए हैं, मैंने, मैंने 15 मार्क का अटेम्प्ट किया है, 12 क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट किया है, 3 क्वेश्चन 2 मार्क वाले और 9 हो गए उसके 1 मार्क वाले। तो इस तरह से मैंने किया है। बट यार इंग्लिश जो था ना इसने मुझे बहुत डिसअपॉइंट कर दिया, जिसकी वजह से मैं क्वांट में मतलब थोड़ा कम अच्छा कर पाई, इससे भी ज़्यादा मैं अच्छा कर सकती थी, लेकिन वही चीज़ है ना, क्या करें, हो जाता है, चीज़ें ऐसी हो ही जाती हैं। देन आया डिस्क्रिप्टिव एंड मेरा कीबोर्ड का मैंने आपको बताया था कि क्या सीन था। देन मैंने लिखना स्टार्ट किया। लेटर मैंने पुलिस स्टेशन वाला जो था ना, बैंक मैनेजर का आया नहीं था मेरे, वरना मैं सोच के गई थी कि यही लिखूंगी बैंक मैनेजर वाला, लेकिन पुलिस स्टेशन वाला आया था। बाकी 2 भी इतने काम के मुझे नहीं लगे, तो यही मुझे ठीक लगा और इसको मैंने लिखना स्टार्ट कर दिया। देन जब मैंने लिखना स्टार्ट किया ना, उस टाइम मुझे पता चला कि यू जो है उसके साथ में आई भी है, मतलब यू पहले की उसके साथ में आई था, दोनों साथ साथ में थे। तो यू को जब मैं प्रेस कर रही थी तो आई पे भी इम्पैक्ट जा रहा था। जब मैं आई को प्रेस कर रही थी ना तो ऐसे आई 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 ऐसे मतलब बहुत टाइम रिपीट हो रहा था, तो उसको मुझे बैक स्पेस कर करके मतलब हटाना पड़ रहा था।
या फिर वो मैं अगर उसको सॉफ्टली प्रेस करूँ तो वो प्रेस नहीं हो रही थी। मतलब ये सब चीज़ें बहुत हुई मेरे साथ और एट लास्ट कैसे भी करके मैंने लेटर पूरा किया। एंड जब मैं ऐसे लिखने पहुँची ना, मेरे पास सिर्फ 15 मिनट बचे हुए थे और मैंने देखा, अ, पहला जो एसे था वो क्लाइमेट चेंज वाला था। इसके बाद अगर मैं सच बताऊँ मैंने दो टॉपिक देखे भी नहीं है कि दो, दो और टॉपिक थे कौन से, मैंने उसी को लिखना स्टार्ट कर दिया क्योंकि वो ईजी लगा मुझे कि उस पर मैं लिख सकती हूँ, तो उसको मैंने लिखना स्टार्ट कर दिया। लेकिन जब 11 मिनट हुई ना, मेरे से लिखा ही नहीं जा रहा था, क्योंकि सोच के देखो ए, ए, लेटर तो जैसे तैसे हो गया मेरा, लेकिन उस जब मैं ऐसे लिख रही हूँ तो वहाँ पे सोचना भी पड़ रहा है और लिखा भी नहीं जा रहा, क्योंकि वो दोनों कीज़ मुझे इतना परेशान कर रही थी, मैं बता नहीं सकती। तो मैंने उसी टाइम जो सर थे उनको बुलाया कि सर मेरा चेंज करवा दो, अब इससे लिखा ही नहीं जा रहा। तो उन्होंने उसी टाइम मतलब, अ, चेंज किया। तो अ, उन्होंने मतलब टाइम चल रहा था, उन्होंने निकाला वापस से, मतलब उसको लगाया, फिर वो बंद हुआ है। जब मतलब वो लग गया ना उसके बाद उ-, मतलब उस, उस जो सिस्टम है वो ऑफ हुआ है। तो इस सब में मतलब मेरा टाइम भी ख़राब हुआ और मतलब उस टाइम मैं कैसा सोच रही थी, कैसा एक्सपीरियंस कर रही थी, ये मैं आ, मतलब बता नहीं सकती, वर्ड्स में मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती कि उस टाइम कैसे क्या चीज़ चल रही थी, अंदर ही अंदर इतना रोना आ रहा था। और जब मतलब जैसे तैसे करके 11 मिनट मेरे पास बची थी उस टाइम, एक दो मिनट, एक डेढ़ मिनट मेरी ख़राब हुई थी उस प्रोसेस में जो उन्होंने की थी। फिर उ-, दोबारा से लॉन्च हुआ तो स्टार्ट हुआ, तो फिर मैंने लिखना स्टार्ट किया। लेकिन मेरे मतलब जैसे तैसे मैंने लिखा, मतलब ये भी नहीं कह सकती कि मैंने बहुत अच्छे से लिखा, लेकिन जो भी चीज़ें मेरे दिमाग में आ रही थी बस मैंने उनको उतार दिया उसमें। और 70 वर्ड्स या फिर 50, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है मेरे कितने वर्ड्स कम रह गए थे, लेकिन इतने वर्ड मेरे कम रह गए थे उसमें। तो इस तरह का मेरा एक्सपीरियंस था, बिल्कुल जेन्युइन चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं जो जो उस टाइम मेरे साथ हुई थी। तो ये चीज़ वैसे तो बहुत गलत है, अब क्या करें मुझे समझ नहीं आता कि इन सब चीज़ों को कैसे कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के सा-, साथ ये चीज़ें होती हैं। तो ये वाली ना मैंने टेबल भी बनाई है जिसमें मैंने अपने अटेम्प्ट एंड मार्क्स बताए हैं कि इस तरह से, और इसमें जो लास्ट वाली रो है उसमें मैंने एक्सपेक्टेड मार्क्स लिखे हैं अपने खुद को। मैंने वर्स्ट केस में रख के देखा, सेम मैंने आईबीपीएस क्लर्क के लिए भी अपना मतलब बनाया हुआ है कि वर्स्ट केस में इतने इतने मार्क्स मेरे रहेंगे। सेम मैं इसमें भी लेके चल रही हूँ कि इतना इतना अगर स्कोर मैं इस सेक्शन में करती हूँ तो एग्जैक्ट तो देखो नहीं बता सकते, क्योंकि हमें थोड़ी पता है कि कौन सा क्वेश्चन गलत हो जाएगा कौन सा सही हो जाएगा, तो नहीं बता सकते। प्री में बहुत ईजी होता है ये सब कुछ बताना, लेकिन मेंस में आसान नहीं होती ये चीज़ें कि आप बिल्कुल एग्जैक्टली अपनी परफॉर्मेंस को जज कर पाओ। वर्स्ट केस जो मैं लेके चल रही हूँ इसमें मुझे लग रहा है कि मेरे 63 से 66 के बीच में मैं मतलब एक्सपेक्ट करके चल रही हूँ आ जाए, और ये, और ये विदाउट, अ, डिस्क्रिप्टिव है। बाकी देखो क्या रहेगा कुछ नहीं बता सकते, लेकिन इतना अंदाज़ा मैंने लगाया है। Hope for the best. So okay, बहुत बड़ा वीडियो हो गया, क्या करूँ, सब बताना भी ज़रूरी होता है क्योंकि ना इस तरह की चीज़ें बहुत सारे लोग फेस करते हैं। मैं अकेली नहीं हूँ जिसके साथ ये चीज़ हुई है, पता नहीं कौन कौन से सेंटर पे कि, कितने लोगों के साथ ये चीज़ें हुई हैं। सो एक अवेयरनेस भी आती है, जो नए बच्चे जाते हैं थोड़ा सा मतलब माइंड मेकअप रहता है कि इस चीज़, इस तरह की चीज़ें हमारे साथ हो सकती हैं, उनको हमें कैसे टैकल करना है। तो इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ क्योंकि शेयर करना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारे पास प्लेटफॉर्म है, चैनल है जहाँ पे हम लोगों के साथ अपने व्यू शेयर कर सकते हैं, तो ये सब चीज़ें भी शेयर करनी चाहिए, इसलिए मैंने ये चीज़ आपके साथ शेयर करी है। बाकी मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ, बस इंग्लिश जो है ना उससे मैं मतलब सेटिस्फाई नहीं हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि पता नहीं मैंने क्या किया है, थोड़ा और अच्छा मुझे करना चाहिए था। और अब एक चीज़ मुझे ये भी है, सेक्शनल का मुझे बहुत डर है कि बस सेक्शनल निकल जाए, बाकी पेपर ठीक ठाक हुआ है। और हाँ, एक चीज़ मैं और बताती हूँ, मेरी एक सब्सक्राइबर थी वो भी मुझे मिली थी जिन्होंने मुझे पहचान लिया था एंड उनसे मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा। So I want to say thanks to her and thank you so much guys for watching this video. Okay, take care, bye.